सिक्षक बहाले में किस तरह गरबड़ी हो रही है और पैसे की उगाही का खेल चल रहा है इसकी बानगी भागलपूर में उस समय देखने को मिली जब भागलपूर सरकीट हाउस पहुँचे बिहार सरकार के सिक्षा मंत्री बिजय चौधरी के पास एक सिक्षक अभ्यर्थी ग ठगी करने का रोप लगाया उन्होंने जिलाय स्कूल की लैब्रेरियन अस्वनी कुमार आरिया और गोराडी के सिछक नित्यानन सिंग पर ठगी का रोप लगाते हुए न्याय की गुहार लगाई सिकायत करता ने अपनी और से दिये गए रासी का भुगता नगद समेत चेक के माध्यम से किया इसके अलावे फोन पर हुई बादचित का सारा रिकॉर्ड भी मंत्री जी को सुनाया उन्होंने अपने आवेदन के साथ मंत्री को साक्ष भी दिये जिस पर सिक्षा मंत्री ने समुचित कारवाई और एक्सन लेने का स्वासन गुहार लगाने बाले अभ्यरतियों को दिया बहाली के नाम पर ठागी करने वाले सिक्षकों ने अभ्यरति को DEO और BEO से भी मिलवाया जिसकी जानकारी उन्होंने मंत्री को दी इसा है कि भागलपूर के दू सिक्षक है सर एक जिला इसकुल नवस्थापित के लैबरेरियन है जिसका नाम स्वनी कुमारारिया है और एक नित्या नंसिंग है जो गोराडी में सिक्षक के पत्पे हैं ये दोनों मिलके हमको नोकरी का जासा दे के सर फर्जी वारा करके फर्जी नियुक्ति पत्र दे के हमसे च्छो लाग तैतिस जार ठग लिए सर इसका आविदन जब हम DEO सहाब को दिए सारी जानकारी दि लिए सर हमको DEO सहाब के हाँ एक दो दिन भेजे थे उनके साथ भी हम कई वार DEO सहाब के हाँ गए है सर मंत्री जी बोलेगी इस पर हम कारवाई करेंगे जब FIR हम किये सर FIR होने के बाद हम सारा साक्ष FIR में दे दिये वहां पे सर कि हमने चेक के दुवारा दिया है नगत सारे का मेरे पास recording भी है सर जैसे जैसे हमारी बात हुई है सर उसके बाद आयो उसका जो नित्यानन सिंग का भैगना है जिसका नम संतोस सिंग है वह आयो से मिलके और मेरे केस को खतम करवाना का चकर कर रहा है सर दवाने का कोशिस कर रहा जा रहा है नित्यानन सिंग गोकु नार्कोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो पटना की टीम को यह गुप्त सूचना मिली क्यरुनाचल परदेश से गांजा की बड़ी खेब ट्रॉली ट्रक से भागलपूर लाई जा रही है जिसके बाद NCB के पताधिकारी और करमी देरराद भागलपूर पहुँचे जहां उन्होंने भागलपूर पुलीस के सहयोग से जीरो माईल में नाकबंदी कर वहां से गुजरने बाले ट्रॉली ट्रकों की जांच सुरू कर दी इसी करम में नागा लैंड रिश्टेशन वाली ट्रक को रोका गया ट्रक की ट्रॉली खाली थी पर जब टीम ने उसकी सगन जांच की तो की ट्रॉली के निचले हिस्से में गुप्त चैंबर बना मिला चैंबर को खोलने पर उसमें दर्जनों सेलो टेप लगे पैकटों में भारी मात्रा में गांजा बरामत किया गया पैकटों का कुल बजन 350 ग्राम होने की बाद सामने आई है मामले में ग्रपतार अभ्युक्त वैसाली जिला कर रहने वाला विकास रविदास है जो त्रीपूरा में रहकर ट्रक चलाता था 29 सितंबर को जगदीशपूर परखंड के सभी 14 पंचायतों में होने बाले पंचायत चुनाब को लेकर राजनितिक तापमान आसमान चु रहा है दूसरे चुनाब को लेकर चुनाब परचार में काफी तेजी आ गई है 27 सितंबर को साम पांच बजे जगदीशपूर के सभी पंचायतों में परचार अभियान थम जाएगा जिसको लेकर सभी परतियासियों ने अपनी पूरी ताकत जोग दी है और रैली निकाल कर अपना दौरा किये गए विकास कारियों के लिए मतलान करने की अपील की इस दौरान मुखिया परतियासि मुकेश मंडल ने लोगों से मिल रहे समर्थन सयोग और प्यार को देखते हुए अपनी जीत का दावा भी ठोक दिया गाव еजर हम जीत जाओ वोगों से द助还 को अपना से यह समझर लोगरे समų और रहे समा देखते हुए MA लिकाशना वेखते हम आपरतियासियासियासिया जीत की इस वापरतिया से टाकौरी द arrangements ऑी हम आपरतियासियासियासियासियासियासियासिया से पांजिशना थाए के सबसे पहले में सभी मीडिया कर्मियों को धन्यवाद देना चाहता हूं आज सभी को उपता है युवास लेकर के सभी बुजूर्ब लोग भी हमारे साथ हैं और आगे भी मुख्या मुझे देखना चाहते हैं लोग और हम जो भी कौम किये हैं जरातल पे वह भी दीक रहा है औ और हमारे साथ सभी जनता मेरे साथ है। परखंड में होने बाले मतदान को लेकर प्रत्यासी और उनके समर्थक लगातार डोर टोर जनसंपर्क अभियान चला कर मतदाताओं को अपने दोरा समाच के विकास के लिए किये गए कारियों के अधार पर मतदान करने की अपील कर रहे हैं। असकारियों का हवाला देते हुई समर्थन की अपील कर रहे हैं। भागलपूर के नुगच्या अनुमंडल अस्पताल में ट्रूनेट मसीन का उधायटन अस्पताल धिचक डॉक्टर अरुन कुमार सिन्हाने किया। उन्होंने बताया कि अब नुगच्या के टीबी मर्यों को जाच कराने बाहर नहीं जाना पड़ेगा। पहले टीबी रोग्यों के बबलगम के जाच सुछमदर्सी से की जाती थी जिसमें कई बार रोग का पता नहीं चल पाता था। लेकिन यह मसीन काफी समवे ननसील है जो हर तरह के टीबी रोग्यों की पहचान कर सकेगा। पहले ऐसे रोग्यों की जाच के लिए भागलपूर जाना पड़ता था। अनुमंडल के सभी पीचसी में टीबी रोग्यों के सेंपल की यहाँ पर जाच की जाएगी। इस मौके पर अनुमंडल अस्पताल के उपाधिचक डॉक्त अरुन कुमार, नौगचिया पीचसी के प्रभारी चिकित सापतादिकारी डॉक्टर वरून कुमार, डॉक्टर वीधास, डॉक्तर जमसीद अहमद, अजै कुमार सिंग, सुझीत कुमार, 14 सहीत कई स्वास्त कर उसी के लिए एक true net machine यहां में जा गया है, जिससे की मतलब इसकी sensitivity काफी है, जिसमें के sputum से DNA सेपरेट करके उसका जांस किया जाता है, कि TB है या नहीं है, अगर है तो और फामपिसीन से assistant है या नहीं है उसके भी इसमें जांस की जाए, इस machine की काफी अभ्योगता है, TB के cases के इसे लिए हैं और इस अरमंदल के जितने भी ब्लॉक हैं साड़े पेसेंट का इसका जांस किया तो इसे काफी लोगों को फायदा होगा, TB का cases जो इसे लिए में गरीब लोगों में काफी प्रिविलेंट है यह है